आज हम मौजूद हैं bageshwar डाइट के गणित प्रयोगशाला में और ये बताया जा रहा है कि uttarakhand की ऐसी एक एकमात्र ऐसी गणित की प्रयोगशाला है जो डाइट में कहीं और नहीं बनी हुई है। एकमात्र bageshwar जिला ऐसा है जहाँ पर बड़ी मेहनत के साथ यहाँ के जो डाइट प्रवक्ता हैं, ये गणित के जो प्रवक्ता हैं, उन्होंने इसको बनाया हुआ है। तो आज हम जानेंगे कि इससे सामान्य तौर पर हम देखते हैं कि विज्ञान की या जीव विज्ञान की प्रयोगशालाएं हुआ करती हैं, लेकिन ये गणित की प्रयोगशाला है और गणित की प्रयोगशाला अपने आप में एक बच्चों को सिखाने का एक अनूठा एक जरिया है, अनूठा एक तरीका है। किस तरह से इन्होंने यहाँ पर किया हुआ है, हमारे साथ मौजूद हैं गणित के विशेषज्ञ भी हैं और यहाँ पर डाइट के प्रवक्ता हैं डॉक्टर बी डी पांडे जी। हम उनसे जानेंगे कि सर ये कैसे ये विचार आया, क्या इसकी ज़रूरत आन पड़ी कि आपको गणित की प्रयोगशाला बनाने की नौबत आई, क्यों, कहाँ से ऐसा विचार आया सर?
जी, इससे पूर्व जब मैं 2017 में डाइट में गणित विषय के रूप में यहाँ पर नियुक्त हुआ तो उसमें विभिन्न ट्रेनिंगों में हम देखते थे कि गणित की जो लैब है कई जगह बनी हुई है लेकिन उस रूप में नहीं है जिस रूप में उसको होना चाहिए था। हमने एनसीईआरटी की किटों को मंगाया, एनसीईआरटी को विजिट किया, तो एनसीईआरटी में विजिट करने के उपरांत मेरे दिमाग में ये विचार आया कि हमारे पास गणित की लैब होनी चाहिए जिसमें बच्चे अपने हाथों से गणित के उपकरणों को बनाएं, गणित के छोटी-छोटी चीज़ों को बनाएं और उससे सीखें, बनाने के दौरान ही गणित के संबोधों को सीखें। और ये तभी संभव है जब उनके पास उनके समीप में या अपने विद्यालय में या जनपद स्तर पर कोई इस तरह की लैब हो जहां पर वो उपकरणों को, बनी बने उपकरणों को देखें और उसके उपरांत वो उस संबोधों को सीखने का प्रयास करें। तो 2017 से हमने ये प्रयास किया और विभिन्न प्रशिक्षणों में, विभिन्न कार्यशालाओं में हमारे जनपद के अध्यापकों ने सहयोग प्रदान किया और उनको आइडियाज़, उनके आइडियाज़ को भी लिया गया और एनसीईआरटी की जो किताबें हैं उसमें जो संबोध दिए हुए हैं और उसमें जो एक्टिविटीज़ दिए हैं उस एक्टिविटीज़ को हमने कार्य रूप में परिणत करने का प्रयास किया है। और ये प्रयास इतना अच्छा सफल हुआ है कि हमारे पास आज इस गणित की छोटी सी लैब में 400 से अधिक संबोधों को सिखाने के लिए कोई न कोई उपकरण मौजूद है और कुछ उपकरण ऐसे हैं जिससे हम मल्टी क्लास कई क्लासों में भी एक संबोध से कई संबोध सिखा सकते हैं। यानी कि कक्षा एक में अगर एक उपकरण उपयोगी है तो वो कक्षा आठ में भी उपयोगी है। और इस तरह से हमने कक्षा एक से बारह तक के जो गणित के संबोध हैं उनको सरल करने का प्रयास यहाँ पर किया हुआ है।
जी सर, ये जब आप प्रयोगशाला में यहाँ पर वर्कशॉप चलती होगी तो बच्चों को तो आप सिखाते ही होंगे, तो क्या टीचर्स भी यहाँ पर आते हैं? कई टीचर्स के भी कंसेप्ट क्लियर नहीं होते, बच्चों के भी नहीं होते, तो वर्कशॉप में क्या टीचर्स भी आते हैं और बच्चे भी आते हैं?
जी, यहाँ पर हमारा प्रयास ये रहता है कि क्योंकि हम सारे सारे के सारे बच्चों को यहाँ पर नहीं ला मंगवा सकते हैं, ला सकते हैं। लेकिन टीचर आते हैं और टीचर जब कार्यशाला में इस तरह के उपकरणों का निर्माण करते हैं तो हम प्रदर्शनी लगवाते हैं। लगातार इस वर्ष भी हमने दो प्रदर्शनी लगवाई है, गणित दिवस में लगाई है और एक चार दिवसीय गणित किट प्रयोगशाला की जो वर्कशॉप हुई थी उसमें भी हमने अंतिम दिवस में प्रदर्शनी लगाई थी, जिसमें बच्चों को हमने इन उपकरणों को दिखाने का प्रयास किया और बच्चे इसमें बहुत रुचि लेते हैं और दिन भर वो इन उपकरणों के साथ चीज़ों को सीखने का प्रयास करते हैं, गणित की अवधारणाएँ सीखते हैं।
जी जी। तो हम भी देख सकते हैं कि गणित के प्रति बच्चों में एक धारणा ये रहती है कि डराने वाला सब्जेक्ट माना जाता है, लेकिन इन्होंने बहुत आसान तरीकों से जो उनके सूत्र होते हैं, जो फॉर्मूले होते हैं, उनको एक प्रैक्टिकल के तौर पर यहाँ समझाने का प्रयास किया है। कुछ चीज़ें हम दिखाने की कोशिश करेंगे। सर, अगर आप ये जो चीज़ें बनी हुई हैं इनको अगर आप समझा सकें तो ये क्या चीज़ है? जैसे आपने लिखा है कि गोले का ये वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है, तो ये कैसे आपने इसका एक वो बनाया है, मॉडल बनाया है?
जी, ये गोले का वक्रपृष्ठ जो होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ये नाइन्थ और टेंथ में बच्चों को बताया जाता है और वहाँ पर बच्चे इसको याद कर लेते हैं और प्रूफ नहीं करते हैं और लगातार इस पर क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन करते हैं। लेकिन किस तरीके से आसान तरीके से एक जिसको हम कहते हैं गणित को कॉन्क्रीट रूप में, मूर्त रूप में बच्चे समझें, तो मूर्त रूप में समझने के लिए कि एक जो गोला होता है, गोले का पृष्ठ यानी कि उसका जो सरफेस है, सरफेस कितना एरिया कवर करता है, तो उसको हमने एक आसान तरीके से समझाया कि एक कॉस्को की बॉल ले ली, उसमें हमने धागा लपेटा और उस धागे को चार बराबर भागों में बांटा। तो चार बराबर भागों में बांटने के उपरांत जब हम बरा, बराबर भागों से वृत्त बनाते हैं तो चार वृत्त बनते हैं और एक वृत्त का क्षेत्रफल बच्चा आसानी से जानता है कि पाई आर स्क्वायर होता है और इस प्रकार चार वृत्त बनते हैं तो चार वृत्तों का क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होता है, आसानी से समझ लेता है। यानी कि हमारा प्रयास यही रहता है कि जो गणित के कठिन संबोध हैं, अमूर्त संबोध हैं, अब्स्ट्रैक्ट संबोध हैं, हम उनको प्रयास करते हैं कि उनको मूर्त रूप दे दें। जब मूर्त रूप देते हैं तो बच्चे गणित को विजुलाइज करने लगते हैं और जो अब्स्ट्रैक्ट, बिल्कुल उनके दिमाग में एक छवि बन जाती है कि गोली जो जितने भी पृष्ठ होते हैं वो कितना कैसे क्षेत्रफल घेरते हैं, क्योंकि उनके क्षेत्रफल को हम कहीं मूर्त रूप में प्रदर्शित नहीं कर सकते हैं।
समझने में
लेकिन इस टीएलएम के द्वारा, इस गतिविधि के द्वारा हम इस चीज़ को देख पाते हैं और विजुलाइज कर लेते हैं और बच्चे आजीवन इस संबोध को आत्मसात कर लेते हैं।
वो कर लेते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें बनी हुई हैं सर, क्या आप दिखाना चाहेंगे? हम आ, हमारे दर्शकों को अगर आप बता सकें तो को, कोई सी ऐसी चीज़।
जी, इसके अलावा हम घन, घनाभ और जितने भी टेट्राहेड्रॉन या जितने भी जो त्रिविमी आकृतियाँ हैं, त्रिविमी आकृतियों के जाल हैं, इन कई बार हम क्या कर देते हैं कि त्रिविमी आकृतियों को सीधे ये घन है, ये घ, ये घन है, या फिर ये प्रिज्म है, ये पिरामिड है, ये चीज़ बता देते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर प्रयास ये किया है कि हम पहले इनके जाल को समझाते हैं। जब बच्चे जाल उसके बना लेते हैं, हम ट्रेसिंग पेपर के द्वारा जाल उनको बनवाने के लिए कहते हैं। जब बच्चे जाल बना लेते हैं तो उनके माध्यम से फिर उन आकृतियों को खुद ही बनाते हैं। यहाँ पर आप देखिए विभिन्न आकृतियाँ बनी हुई हैं और इन आकृतियों को बनाने के क्रम में बच्चे ये सीखते हैं कि कौन सी आकृति किस तरीके से बनती है और किस तरीके से बनाई जाती है, उसमें किस किस का योगदान है। जैसे यहाँ पर एक आकृति बनी हुई, तो इसमें कितने ट्रायंगल बनने हैं, चतुष्फलक टेट्राहेड्रॉन बना हुआ है, तो एक चतुष्फलक को बनाने में कितने त्रिभुजों का योगदान होता है। और अगर वो एक त्रिभुज का क्षेत्रफल जानता है, एक त्रिभुज का वो पेरीमीटर जानता है, तो इसी प्रकार से वो पूरे टेट्राहेड्रॉन के क्षेत्रफल को जान लेता है और इसी प्रकार वो आयतन की गणना भी कर लेता है। और आजीवन जो बच्चे प्रिज्म और पिरामिड में अंतर नहीं कर पाते हैं, अब बच्चे सजीव रूप से देखते हैं कि प्रिज्म किस तरह की आकृति है और पिरामिड किस तरह की आकृति है, उसको उनकी परिभाषा को याद नहीं करना पड़ता है और आजीवन उसके संबोध को समझ लेते हैं। जी।
जी अच्छा, कुछ चीज़ें तो अ, सर ऐसा है कि अ, सामान्य तौर पर बाज़ार में भी वो उपलब्ध हो जाती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें शायद आपने यहाँ जो बाज़ार में नहीं मिलती हैं, कुछ ऐसी चीज़ें भी आपने बनाई हैं, उसमें के, क्या आप दिखाना चाहेंगे, कोई ऐसी चीज़ बनी है?
आ, बहुत सारे ऐसे उपकरण हैं जो एन सी ई आर टी गणित की किट में मौजूद हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसी चीज़ें भी हैं जो एन सी ई आर टी गणित की किट में मौजूद नहीं मिलेंगी, हम उसको यहाँ पर बनाते हैं। ये है कि एन सी ई आर टी की किताबों में उन गतिविधियों को बताया तो गया है, लेकिन पूरा खुलासा वहाँ पर भी नहीं हुआ है। तो हमने बहुत सारी गतिविधियों को यहाँ पर करवाया गया है। जैसे ये एक गत, एक गत्ते के टुकड़े को लेके, एक प्लाईबोर्ड के टुकड़े को लेके उसमें हमने एक ग्राफ पेपर चिपका दिया है। ये गतिविधि आपको कहीं भी किसी भी किट में नहीं मिलेगी, ये हमने स्वयं बनाया है यहाँ पर। तो इसमें ग्राफ पेपर लगाया गया है और इसमें अलग-अलग प्रकार के कीलों की मदद से वृत्तों को उकेरा गया है। तो हम यहाँ से बता सकते हैं कि संकेंद्री वृत्त कैसे होते हैं, बच्चा उनको छू कर महसूस कर सकता है। इवन बच्चे छू कर, स्पर्श कर और बनाकर स्वयं देखते हैं तो उनको मालूम चलता है कि संकेंद्री वृत्त क्या होते हैं, वृत्त की त्रिज्या क्या होती है। अगर यहाँ पर तीन वृत्त दिख रहे हैं तो किस वृत्त की त्रिज्या ज़्यादा है, किस वृत्त की कम है, अब सबसे बड़ा वृत्त क्यों है, क्योंकि उसकी त्रिज्या ज़्यादा है, व्यास क्या है। और इसके अलावा मतलब छः सात आठ और नौ और दस में जितने भी वृत्त से संबंधित प्रमेय हैं वो यहाँ से वो प्रूव कर लेते हैं। तो ये दिखने में एक छोटा सा टी एल एम है, लेकिन वृत्त से संबंधित जितने भी प्रमेय हैं इसमें प्रूफ हो जाती हैं। लगभग इस टी एल एम के माध्यम से हम 20 से 25 अवधारणाओं को बता सकते हैं।
जी।
और भी कोई ऐसी चीज़ें हैं सर जो आपने बनाई हैं और जिनको आप बता सकें कि ये उपकरण जो बाज़ार में तो नहीं मिलते हैं लेकिन बहुत उपयोगी हैं यहाँ पर?
एक ये थेल्स थ्योरम है, कक्षा नौ में थेल्स थ्योरम आती है कि अगर त्रिभुज के किसी त्रिभुज के समांतर, आधार के समांतर अगर कोई रेखा खींची जाती है तो वो किस तरीके से प्रमेय का निर्माण करता है। तो ये थेल्स प्रमेय कहीं पर भी आपको मिलेगी नहीं, ये हमने यहाँ पर डिजाइन की है और ये थेल्स प्रमेय आपको मार्केट में कहीं पर भी नहीं दिखेगी।
जी सर, ये क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा सा बता दें सर।
कक्षा ग्यारह में संबोध आता है संबंध, फलन एवं फलनों के प्रकार। सबसे पहले संबंध क्या है बच्चे नहीं समझ पाते हैं और संबंध को कहीं समझ जाते हैं तो उसके उपरांत फलन आता है, तो फंक्शन क्या है और संबंध और फलन में अंतर क्या है। तो इस ये जो यहाँ पर टीएलएम बनाया हुआ बनाया गया है, इसके माध्यम से हम आसानी से बच्चों को समझा लेते हैं कि संबंध क्या है और फलन क्या है, उनमें आपस में अंतर क्या है और फलनों के प्रकार क्या हैं, ये इसमें बताया गया है।
जी, ये क्या है सर, ये परिमाप आपने बनाया है, ये किस तरह से उपयोगी है, क्या इससे मैसेज बच्चों को मिलता है?
ये जियो बोर्ड है। जियो बोर्ड के माध्यम से प्राथमिक कक्षाओं में हम अलग अलग प्रकार की आकृतियाँ, द्विविमीय आकृतियों को बनाना सिखाते हैं। इसमें हम इस रबर बैंड की सहायता से त्रिभुज, वर्ग और कोई भी द्विविमीय आकृति यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। षटफलक क्या होता है, समष्टफलक क्या होता है, इस तरह की आकृतियों को भी हम यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं। तो बच्चे यहाँ पर प्रारंभिक रूप से खेल खेल में द्विविमीय आकृतियों को खींचना सीखते हैं और उसी दौरान वो ये भी देख लेते हैं कि ये ग्राफ पेपर लगा हुआ है और ग्राफ पेपर एक एक ऐसी अवधारणा है जहाँ पर हम क्षेत्रफल की अवधारणा को बहुत आसानी से बता देते हैं। तो एक अगर त्रिभुज है या वर्ग है या आयत है तो वर्ग और आयत के अंदर या त्रिभुज के अंदर कितने खाने कवर हो रहे हैं तो उसे वो जान लेता है कि इसका क्षेत्रफल कितना आ रहा होगा। तो और धीरे धीरे वो परिमाप निकालना सीख लेता है। तो एक तरीके से जियो बोर्ड जो है हमें परिमाप की तरफ ले जाता है या क्षेत्रफल की तरफ ले जाता है द्विविमीय आकृतियों के। तो प्रारंभिक स्तर पर द्विविमीय आकृतियाँ खींचना, ड्रॉ करना और उसके उपरांत उसके क्षेत्रफल और परिमाप की गणना करना जियो बोर्ड से हम आसानी से सिखा लेते हैं।
जी, एक चीज़ ये सर कि जो जो बच्चे आपके वर्कशॉप में आते हैं या जिन टीचर्स को आप बुलाते हैं वो तो इसमें आते ही होंगे, तो सामान्य तौर पर कोई जो बच्चे विद्यालय में है और यहाँ आना चाह रहा हो और इससे कुछ सीखना चाह रहा हो तो क्या वो आ सकता है?
जी, ये विजिटर रजिस्टर है जिसमें अभी तक जो यहाँ पर हमारे यहाँ आ चुके हैं उन लोगों की हम टिप्पणी भी लेते हैं कि आपको ये गणित कैसा गणित लैब कैसी लगी। तो अभी तक हमारे यहाँ सेवेंटी इस सत्र में सत्तर लोगों ने विजिट कर लिया है और हर साल हम इस विजिटर रजिस्टर को बदलते रहते हैं। तो इस सत्र में हमारे यहाँ सत्तर लोगों ने विजिट कर लिया है, जिसमें अभी रिसेंटली हमारे उप उपनिदेशक श्री आकाश सारस्वत सर और उसके उपरांत अभी हमारे उप निदेशक स्तर, अपर निदेशक स्तर के अधिकारी यहाँ पर आए हुए थे, उन्होंने भी विजिट किया हुआ है। तो बच्चे भी यहाँ पर विजिट करते हैं। जब बच्चे विजिट करते हैं तो हमें बच्चों के लिहाज से बात करनी पड़ती है, उनके लिए थोड़ा सा सेटअप वैसा बनाना पड़ता है कि बच्चों को हम आसानी से बातचीत कर लें और उनके लिए मौके इतने हों। तो उस वो मौके यहाँ पर क्योंकि छोटी लैब है, इतना स्थान संभव नहीं है, तो हम जब परमिशन देते हैं तो कम बच्चों को दे पाते हैं। एक बार में 10 या 20 बच्चे एक साथ आ पाते हैं यहाँ पर, उससे ज़्यादा हम परमिशन नहीं दे पाते हैं। और कई जगह से यहाँ पर बच्चे विजिट करने के लिए आते भी हैं।
जी।
जी।
एक सर आपने ये कुछ डिस्पोजल गिलासों का और जो वेस्ट आइटम जनरली सामान्य तौर पर होता है, ये हमने दिखाया है, कुछ ये प्लेट्स हैं ये डिस्पोजल की, तो ये क्या है सर, ये क्या प्रदर्शित कर रहा है?
आ, सर ये आइकोसाहेड्रॉन कहते हैं, ये डिस्पोजल प्लेटों के माध्यम से बनाया समविस्फलक, और ये जब डिस्पोजल कप है वो डिस्पोजल कप के माध्यम से भी बनाया है, ये भी आइकोसाहेड्रॉन है, समविस्फलक। और इसी प्रकार से सम अष्टफलक बन जाता है, सम चतुष्फलक बन डोडेकाहेड्रॉन सम द्वादश फलक बन जाता है, यानी कि बारह भुजाओं आकर वाली आकृति और आठ भुजाओं वाली आकृति और बीस भुजाओं वाली आकृति। तो ये संसार में केवल पांच ही ऐसे थ्री डी आकृतियाँ संभव हैं जिनको हम इस तरीके से बना पाते हैं। तो उनका प्रदर्शन हमने किया गया है और ये गणित की ब्यूटी को भी बताते हैं, गणित में कितनी ब्यूटी है उसको बताने के लिए, और गणित की तरफ बच्चों का रुझान हो इसको दिखाने के लिए भी हम इन आकृतियों को बच्चों से बनवाते हैं। और ये हमारे डीएलएड के स्टूडेंट ने, हमारे टीचर्स ने उन बनाए हैं और फिर वो अपने विद्यालयों में भी इन आकृतियों को बनाते हैं और बच्चों की मदद से बनाते हैं।
जी जी चलिए, बहुत अच्छी गणित की एक लैब यहाँ पर प्रयोगशाला इन्होंने बनाई है। हालांकि छोटी सी है, थोड़ा जगह का इसमें अभाव है, इसको भविष्य में हो सकता है ये एक बड़े हॉल के रूप में ये प्रदर्शित हो और ये सब चीज़ें डिस्प्ले की जाएँ तो शायद बच्चों को और आसानी समझने में होगी। एक चीज़ मैं आपसे ये जानना चाहता था सर कि गणित के बारे में थोड़ी सी ये धारणा रहती है कि ये कठिन विषय है, बच्चे इससे बचते हैं, तो ऐसे बच्चों को या ऐसे लोगों से, ऐसे अभिभावकों से क्या आप अपील करना चाहेंगे सर?
वास्तव में मतलब गणित के प्रति जो अवधारणा एक बनी हुई है कि गणित को एक बिल्कुल साइकोफियर का विषय माना जाता है, गणित से बच्चे भयभीत होते हैं, गणित पढ़ने से थोड़ा सा पलायन करते हैं बच्चे। तो यदि वो हमारी लैब में विजिट करते हैं या फिर कभी इस तरह की वर्कशॉप में हमारे पास आते हैं तो मैं इस बात की गारंटी देता हूँ, या फिर जो शिक्षक यहाँ पर इस कार्यशाला में आते हैं, अगर वो इस कार्यशाला में सम्मिलित हो हों शिक्षक या बच्चे, तो ऐसे शिक्षक कभी भी ऐसे बच्चों का निर्माण नहीं करेंगे जो गणित से डर रहे हों। अगर बच्चे यहाँ पर विजिट करते हैं तो बार-बार उनका विजिट करने का मन करता है। कई बार हम अपनी वर्कशॉप में देखते हैं, जब प्रदर्शनी करवाते हैं तो बच्चों को हमें ज़बरदस्ती भेजना पड़ता है, आप जाइए दूसरे बच्चे आएंगे, क्योंकि एक साथ हम दो सौ से ज़्यादा बच्चों को परमिशन नहीं दे पाते हैं। तो जब एक साथ बच्चे भीड़ लग जाती है तो वहाँ पर हमें लगता है कि बच्चों का इंटरेस्ट काफ़ी है और उसमें कहीं नहीं लगता है कि बच्चों के दिमाग में इस तरह का डर है। तो दूसरा डर इस बात से भी होता है कि कई बार हम बच्चों को परिभाषाओं में, नियमों में, सिद्धांतों में, परिभाषाओं में बांधने का प्रयास करते हैं और रटाने का प्रयास करते हैं। जब कई सारी चीज़ों, क्लिष्ट चीज़ों को हम रटाने का प्रयास करते हैं तो बच्चे वहाँ से निश्चित रूप से पलायन करते हैं। लेकिन यहाँ पर जितनी भी चीज़ें बनाई हैं उसमें कहीं पर भी कोई नियम पहले नहीं बताया गया है, कोई रूल पहले नहीं बनाया गया है। हमने सिंपली चीज़ों को गत्ते से या अन्य जो वेस्ट मटेरियल है उनसे काट पीट के चीज़ों को बनाया है। जब चीज़ें बन जाती हैं तो बच्चे समझ जाते हैं कि ये चीज़ में गणित का ये सूत्र, ये सिद्धांत या ये नियम छुपा हुआ था। सिंपली एक ये झाड़ू की सीखों से हमने गुणा करना सिखाया है। ये झाड़ू की सीखें हैं और झाड़ू की सीखों से गुणा कैसे किया जाता है। जब वो झाड़ू की सीखों से गुणा करना सीख लेता है या फिर ये दो रेखाओं के प्रतिच्छेदन से को, जो कोण बनते हैं वो किस तरीके से कोण बनते हैं उसकी हम बात करते हैं। या फिर जब हम इंटीजर्स के जोड़ने और घटाने की बात करते हैं तो ये इन बीट्स का प्रयोग करते हैं, इन उसका प्रयोग करते हैं तो बच्चे आसानी से सीख लेते हैं। और इसके अलावा कई सारी सम ये समरूप आकृतियाँ बनाते हैं। समरूप आकृतियाँ किस तरीके से समरूप होते हैं उनको ठोस रूप में वो यहाँ देख पाते हैं। ये समरूप आकृतियाँ हैं। और इसके अलावा लौसो मौसो क्या होता है, लौसो मौसो के लिए हमने एक मशीन बनाई हुई है। इस लौसो मौसो से जब निकालते हैं तो उनको बहुत आनंद आता है। अब लौसो मौसो के प्रश्न उनको कठिन नहीं लगते हैं, उनको बहुत आसान लगने लग जाते हैं इससे। तो कहने का मतलब ये है कि आप चीज़ों को कठिन बना के पढ़ाना चाहते हैं या चीज़ों को आसान बना के पढ़ाना चाहते हैं, तो हमारी लैब में चीज़ों को आसान बनाया गया है। और कोशिश ये की जाती है कि सिंपली जैसे एक सामान्य बच्चे से अगर पूछा जाए कि गेंद, अगर उसको एक गेंद दे दी जाए और गेंद की त्रिज्या कितनी होती, ब्यास कितना होता, अगर उससे पूछा जाए तो मैं अधिकांश बच्चों से पूछता हूँ तो नहीं निकाल पाते हैं। लेकिन जब मैं उनको ये टूल देता हूँ, ये इस तरह का टूल है जहाँ पर गेंद रखी गई है और यहाँ पर पैमाना बनाया गया है और गेंद के के व्यास को हम यहाँ पर दिखा पा रहे हैं। और इस तरह के एपरेटस को बच्चे स्वयं बनाना सीख लेते हैं कि गेंद, पूरी गेंद को अगर हम दो ये प्रश्नों के बीच में रख देते हैं तो बीच का जो पैमाना होगा, गैप होगा, वो उसका व्यास होगा और उसका आधा त्रिज्या होता है। तो फुटबॉल का या जितनी भी बॉलें उसके पास खेलने को मिलती है उनकी वो व्यास को निकालना सीख लेता है और इस तरीके से गणित गणित की भयावहता को हम दूर करने का प्रयास करते हैं।
जी, आपको लगता है सर इस तरह की जो आपने प्रयोगशाला बनाई है, एक अनूठा एक प्रयास है, इस तरह के अन्य डाइट में भी हो या अन्य कॉलेजों में, स्कूलों में अगर हो जाए तो क्या ये और आसानी समझने में हो सकती है? आपको लगता है ऐसी कोशिश होनी चाहिए?
बिल्कुल निश्चित रूप से मैं ये मानता हूँ कि गणित को अगर हम आसान बना के चीज़ें आसान बनाते हैं तो बच्चों को आसानी से वो ग्राह्य होता है। तो हमारे जनपद के कई सारे नवाचारी अध्यापक अपने विद्यालयों में इस तरह के कामों को लगभग 2017 से करते आ रहे हैं। कई बार उनके काम हाईलाइट नहीं हो पाते हैं, कई बार हम उन तक पहुंच नहीं पाते हैं, लेकिन निश्चित रूप से काम हो रहे हैं, सरकारी विद्यालयों में काम हो रहे हैं। जब वो विद्यालय वो विद्यालय हमारे तक कई बार इस तरह की चीज़ों को लेके आते हैं, मतलब उनके पास कुछ चीज़ें, ये नहीं है कि ये सारी चीज़ें मेरी ही हैं, बहुत सारी चीज़ें इस जनपद के अध्यापकों ने इस लैब को बनाने में समय दिया है, उनके पास भी आइडियाज़ थे, उन आइडियाज़ को उन्होंने यहाँ पर उकेरा है। कुछ आइडियाज़ मेरे थे, कुछ एनसीईआरटी की किताबों से थे। तो इस तरह से एक समन्वित प्रयास था। अगर इसी तरह का समन्वित प्रयास प्रत्येक विद्यालय, प्रत्येक कॉलेज, प्रत्येक डाइट अपने संस्थान में करता है, अपने विद्यालय में करता है, तो गणित को आसान बनाने का एक बहुत ही सराहनीय प्रयास हर इंस्टीट्यूट कर रहा होगा। तो bageshwar डाइट ने यह प्रयास किया। हमारे प्राचार्य डॉक्टर शैलेंद्र सिंह धपोला जी ने इस तरह की हमको स्वच्छंदता दी जहां पर हम इस तरह के कामों को कर सकें। तो निश्चित रूप से हमने ये काम कर दिखाया है। और मुझे गर्व इस बात का होता है कि हमने यहाँ पर एनसीईआरटी की किट, जो रेडीमेड किट है, रेडीमेड किट का उपयोग तो हम करते ही हैं, लेकिन हमारे पास उस रेडीमेड किट से भी बेहतरीन चीज़ें बनते बनते बन गई हैं, जिसको हम कई बार एनसीईआरटी किट को किनारे रख के इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, तो हमें एक अपनापन महसूस होता है और जो टीचर्स आते हैं उनको एक अपनापन महसूस होता है कि ये हमारे द्वारा बनाई गई है, या इसको बनाने में हमारा योगदान है, या हमारे शिक्षकों का योगदान है, या हमारे साथियों का योगदान है। इसलिए हमारे लिए अच्छी चीज़ है और हम अपने बच्चों के बीच में इसको ले जा सकते हैं और हम भी बना सकते हैं, ऐसा उनके अंदर एक सोच आती है। तो इस सोच के साथ आ, हमारा पूरा जनपद अगर इस तरह के प्रयास को करे आ, या अन्य जनपद भी इस प्रयास को आगे ले जाते हैं, तो निश्चित रूप से मुझे खुशी होगी कि हम गणित को आगे बढ़ाने के लिए कार्य कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि डाइट bageshwar ने कुछ अनोखा कार्य किया है, गणित के लिए हम कार्य कर रहे हैं, तो गणित के लिए प्रत्येक व्यक्ति कार्य कर सकता है और प्रत्येक जनपद और प्रत्येक संस्था कार्य कर सकती है और गणित इसी तरीके से आगे बढ़ सकता है।
जी चलिए, धन्यवाद सर, हमसे बातचीत करने के लिए आपने वक्त निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारी गणित की लैब में विजिट किया और इतना समय दिया, धन्यवाद।
तो ये एक, एक अनूठा प्रयास, एक अनुकरणीय प्रयास bageshwar डाइट ने यहाँ पर किया है। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर रखी हैं, हम कुछ चीज़ें ही यहाँ पर समय अभाव के चलते हम दिखा पाए हैं। और मैं सभी लोगों से भी और उन बच्चों से भी और उन अभिभावकों से भी मैं अपील करूँगा कि यहाँ पर आएँ और इसको देखें। ये बहुत अच्छी लैब गणित की बनी हुई है। सामान्य तौर पर विज्ञान और जीव विज्ञान की लैब को ही हम सुन पाते, देख पाते हैं, लेकिन गणित की लैब बनी है, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें यहाँ पर हैं। जो बच्चे गणित से डरते हैं या गणित लेना नहीं चाहते हैं, उन बच्चों के लिए एक आएँ और यहाँ पर मेरी भी अपील है कि यहाँ पर आएँ और इसको देखें और इसको समझें, ताकि गणित को समझने में और लोगों को समझाने में आसानी होगी। CCN NEWS के लिए मैं सुरेश पांडे।